Hello students, last class में हमने क्या पढ़ा था? Vector subtraction. तो उसी को आज हम लोग कंटिन्यू करेंगे। लास्ट क्लास में जहां छोड़ा था, लास्ट क्लास में मैंने आपको एक क्वेश्चन दिया सॉल्व करने के लिए, उसी क्वेश्चन से आज हम लोग स्टार्ट करते हैं vector सब्ट्रैक्शन। देखिए, लास्ट क्लास में मैंने क्वेश्चन दिया था। क्वेश्चन क्या था? एक कार, एक कार थी जो ईस्ट में मूव कर रही थी विद स्पीड 20 मीटर पर सेकंड। बाद में इसने टर्न किया, टर्न किया towards north with same speed. पहले भी स्पीड क्या थी? 20, बाद में भी स्पीड क्या रही? 20। डायरेक्शन पहले ईस्ट था, बाद में क्या हो गया? नॉर्थ। तो पूछा है कि चेंज इन वेलोसिटी कितना होगा। वेलोसिटी में चेंज हुआ है, क्यों हुआ है? वेलोसिटी क्या है? वेक्टर, डायरेक्शन बदल गया, भले मैग्नीट्यूड नहीं बदला लेकिन वेलोसिटी का डायरेक्शन बदल गया, और डायरेक्शन बदल गया तो वेक्टर बदल गया, मतलब वेलोसिटी में चेंज हुआ। और वो चेंज इन वेलोसिटी क्या होगी? Final velocity minus initial velocity. तो हमें क्या निकालना? Change in velocity. तो मैंने आप लोगों से कहा था लास्ट क्लास में कि आप लोग इसको ड्रॉ करके लेके आएंगे, ट्रायंगल रूल का या पैरेललोग्राम मेथड का यूज करते हुए आप लोग को ये चेंज इन वेलोसिटी ड्रॉ करनी थी। ठीक है, तो मैं ड्रॉ करता हूं इस वेक्टर को। ये देखो, ये पहला वेक्टर v1 है, ये मैंने v1 ड्रॉ कर दिया। दूसरा वेक्टर v2 है, ये मैंने v2 ड्रॉ कर दिया। मैंने क्या किया कि जहां पे फर्स्ट का हेड वहां सेकंड का टेल, इसको उठा के मैं यहां से यहां तक लेके आ गया। इसको उठा के मैं यहां लेके आऊंगा तो ये फिगर बनेगा, जहां से फर्स्ट का हेड वहां सेकंड का टेल। अब मैं ड्रॉ करूंगा रिजल्टेंट, फर्स्ट के टेल से लेकर सेकंड के हेड तक, ये हो गया रिजल्टेंट। ठीक, तो क्या ये चेंज इन वेलोसिटी आ गई? क्या ये चेंज इन वेलोसिटी आई? बोलो यस या नो? बिल्कुल नहीं। अगर आपने ये ड्रॉ किया था और आपने सोचा कि चेंज इन वेलोसिटी है तो बिल्कुल गलत है, ये चेंज इन वेलोसिटी नहीं है। मतलब अगर आपने सोचा था कि चेंज इन वेलोसिटी का डायरेक्शन नॉर्थ ईस्ट आएगा, अगर आपने सोचा था कि चेंज इन वेलोसिटी का डायरेक्शन नॉर्थ ईस्ट आएगा तो बिल्कुल गलत, इसका डायरेक्शन नॉर्थ ईस्ट नहीं, क्योंकि ये जो ड्रॉ किया, ये जो सॉल्व किया वो क्या है? क्या है ये? रिजल्टेंट है। किसका रिजल्टेंट है? इन दोनों का रिजल्टेंट है। रिजल्टेंट का मतलब क्या होता है? प्लस। किसका प्लस? V1 और v2 का प्लस। तो ये क्या किया? V1 प्लस v2, और निकालना क्या था हमें? v2 माइनस v1 निकालना था ये और निकाल दिया ये, तो हमारा आंसर इस, ये नहीं हुआ, निकालना था हमें चेंज इन वेलोसिटी। तो अगर आपने ड्रॉ किया था तो बिल्कुल गलत, ये हमारा गलत नहीं हो गया, ये गलत है। ठीक है, चलो ये देखो, तो फिर से मैं करता हूं, ये कौन है? v1, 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 ये क्या है? v2, और v2 ऊपर है तो माइनस v2 किधर होगा? नीचे।
माइनस we to किधर होगा? नीचे। अब मैं ड्रॉ करूँगा रिजल्टेंट, फर्स्ट के टेल से लेकर सेकंड के हेड तक, फर्स्ट के टेल से लेकर सेकंड के हेड तक, ये क्या आ गया? रिजल्टेंट। रिजल्टेंट का मतलब क्या होता है? प्लस। किसका प्लस? इन दो वेक्टर का प्लस। फर्स्ट वेक्टर कौन है? We one, और सेकंड कौन है? माइनस we to. और V one plus minus V two का मतलब क्या होता है? V one minus V two. तो ये हो गया V one minus V two, ये आ गया। बोलो तो जो हमें निकालना था क्या वो निकल गया? और उसका डायरेक्शन क्या कहलाएगा? साउथ ईस्ट, साउथ ईस्ट कहलाएगा। क्या जो हमें निकालना था उसका आंसर आ गया? बिल्कुल नहीं। निकालना क्या था? V two minus V one, और तुमने क्या निकाल दिया? V one minus V two. ये भी गलत है, ये भी गलत है। ठीक है, चलो करता हूं। V two minus V one का मतलब क्या है? We to में ऐड करना है। क्या ऐड करना है? We to में हमें ऐड करना है, क्या ऐड करना है? माइनस we one को हमें ऐड करना है। मतलब माइनस किसका चाहिए? We to का नहीं, we to का नहीं, माइनस किसका चाहिए? We one का। और we one अगर राइट है तो माइनस we one किधर होगा? लेफ्ट। We one अगर राइट है तो माइनस we one किधर होगा? लेफ्ट। ये ड्रॉ कर दिया मैंने माइनस we one. तुम देखो, अब ध्यान से देखो इस फिगर को। We to को मैं बोल रहा हूं फर्स्ट वेक्टर, और माइनस we one को मैंने क्या बोला? Second vector. V one right है तो माइनस we one किधर होगा? लेफ्ट। अब ड्रॉ करूंगा रिजल्टेंट, फर्स्ट के टेल से लेकर सेकंड के हेड तक, ये होगा रिजल्टेंट। रिजल्टेंट का मतलब क्या होता है? प्लस। किसका प्लस? इन दोनों का प्लस। और this plus this, V two plus minus V one, V two plus minus V one का मतलब क्या होगा? V two minus V one. तो ये आ गया हमारा V two minus V one आ गया। इस तरह से ये आ गया हमारा change in velocity vector V two minus vector V one, ये आ गया। और डायरेक्शन क्या आ गया? नॉर्थ ईस्ट। तो चेंज इन वेलोसिटी आ गई। ये हाँ, यही तो, यही तो क्या कहलाएगी? चेंज इन वेलोसिटी। और डायरेक्शन क्या आ गया? Sorry sorry sorry, north east नहीं, सॉरी नॉर्थ ईस्ट नहीं, नॉर्थ वेस्ट। ये आ गया हमारा डायरेक्शन। मैग्नीट्यूड कितना आ गया? तो पाइथागोरस थ्योरम से मैग्नीट्यूड भी तो निकाल सकते हैं हम लोग। देखो कैसे, इसकी लेंथ कितनी है? 20। अरे we to की लेंथ कितनी है? 20। मैग्नीट्यूड का मतलब लेंथ। और we one क्या था? 20, तो माइनस we one भी क्या होगा? 20। माइनस के आने से बस डायरेक्शन रिवर्स होता है, मैग्नीट्यूड में कोई चेंज नहीं। तो ये लेंथ, लेंथ कितनी है? 20। ये लेंथ कितनी है? 20। और ये क्या बन रहा है? एक राइट एंगल ट्रायंगल, एक समकोण त्रिभुज, राइट एंगल ट्रायंगल। तो पाइथागोरस थ्योरम से लंबाई निकल जाएगी, तो इसकी लेंथ कितनी होगी? अंडर रूट 20 का स्क्वायर प्लस 20 का स्क्वायर। ये आ गया इस हाइपोटेन्यूज की लेंथ, और लेंथ का मतलब क्या होता है? मैग्नीट्यूड। तो ये आ गया चेंज इन वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड।
कितना आएगा ये? ट्वेंटी रूट टू तो इस तरह से चेंज इन वेलोसिटी आ गई। डायरेक्शन मैग्नीट्यूड कितना आ गया? Twenty root two metre per second. Twenty root two metre per second और डायरेक्शन क्या आ गया? नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन क्या आया? नॉर्थ वेस्ट अच्छा नॉर्थ वेस्ट तभी कर पाते हैं जब ये एंगल 45 डिग्री हो। और तुम निकाल लेना, ये एंगल कितना आएगा? 45 डिग्री। इसलिए इसको हम लोग क्या बोल पाएँगे? नॉर्थ वेस्ट मैग्नीट्यूड भी आ गया, डायरेक्शन भी आ गया और ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। ठीक है, तो ये हो गया क्वेश्चन। इसको ठीक से आप लोग अच्छे से अपनी कॉपी पे लिख लेंगे आप लोग। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। ये देखो, नहीं क्वेश्चन नहीं, पहले एक चीज बस ये एक सिंपल सी कुछ चीजें, कुछ पॉइंट्स हैं, इनको लिख लेना। क्या ऑब्वियसली जैसा मैंने अब इस लास्ट क्लास में बताया था आप लोग को कि ए माइनस बी और बी माइनस ए इक्वल नहीं होते हैं। ए माइनस बी और बी माइनस ए का मैग्नीट्यूड क्या होगा? सेम। डायरेक्शन क्या होगा? अपोजिट। इसलिए ए माइनस बी और बी माइनस ए इक्वल नहीं, ठीक है, इसलिए ये, ये कम्यूटेटिव लॉ को फॉलो नहीं कर रहा। तुम देख सकते हो कि ये कम्यूटेटिव लॉ को फॉलो नहीं कर रहा। क्या लिखा है? The vector subtraction does not follow commutative law. Addition commutative law को फॉलो कर रहा है, सब्ट्रैक्शन कम्यूटेटिव को फॉलो नहीं कर रहा। सिमिलरली ये a minus B minus C और a minus B minus C, तुम देख लेना ये और ये इक्वल नहीं। तुम देख लो, इसको मैं ओपन करूं तो क्या आएगा? A minus B plus C आएगा। इसको मैं करूं तो a minus B minus C आएगा। तुम देख लो एकदम क्लियर दिख रहा है कि ये दोनों इक्वल नहीं, और ये दोनों इक्वल नहीं मतलब ये एसोसिएटिव लॉ को फॉलो नहीं कर रहा, एसोसिएटिव लॉ को फॉलो नहीं कर रहा। इसका मतलब सब्ट्रैक्शन, सब्ट्रैक्शन कम्यूटेटिव लॉ को भी फॉलो नहीं करता और एसोसिएटिव लॉ को भी फॉलो नहीं करता। जबकि मैं थोड़ा सा याद दिलाऊं आप लोग को एडिशन के बारे में, एडिशन के बारे में याद दिलाऊं। एडिशन क्या था? A plus B is equal to B plus A, ये तो पढ़ चुके हैं हम लोग। तो एडिशन कम्यूटेटिव लॉ को फॉलो कर रहा है। और हमने क्या पढ़ा था एडिशन में? एडिशन में क्या था? A plus B plus C और A plus B plus C, ये, ये और ये इक्वल थे। इसका मतलब एडिशन, एडिशन एसोसिएटिव लॉ को भी फॉलो करता है और कम्यूटेटिव को भी फॉलो करता है, लेकिन सब्ट्रैक्शन ना कम्यूटेटिव को और ना ही एसोसिएटिव लॉ को फॉलो कर रहा। इसको आप लोग अपनी कॉपी पे नोट कर लेंगे जो मैंने अभी जस्ट आप लोग को बताया, ठीक है। अच्छा, अभी हम लोग, ये हो गई बात, लिख लेना इसको। अभी हम लोग आगे जो कुछ करने जा रहे हैं उसमें इसका यूज होगा। ये एक मैथमेटिकल टर्म है, फॉर्मूला है वन प्लस कॉस थीटा की वैल्यू क्या होती है? Two cos square theta by two, और वन माइनस कॉस थीटा क्या होता है? Two sine square theta by two. Cos square theta by two का मतलब क्या होता है? जैसे मान लो ये क्या है, cos square theta by two, तो इसका मतलब होगा कॉस थीटा बाई टू का होल स्क्वायर।
Cos square theta by two मतलब कॉस थीटा बाई टू का होल स्क्वायर, और कॉस थीटा बाई टू में ऑब्वियसली टू जो है सिर्फ किसको डिवाइड कर रहा है, थीटा को। टू जो है वो कॉस के अंदर है, सिर्फ थीटा को डिवाइड कर रहा है। तो ये हमारा है, याद रखना इसको, वन प्लस कॉस थीटा इतना होगा, two cos square theta by two, one minus cos theta, two sine square theta by two. इस इनका यूज होने वाला है आने वाले टर्म में। देखिए इधर, ठीक है, कुछ पॉइंट्स हैं जो, जो कि आपको याद रखना है। क्या, अगर वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड कितना है ए और वेक्टर बी का मैग्नीट्यूड कितना ए, अगर दोनों वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या हो सेम, दो वेक्टर हैं दोनों का मैग्नीट्यूड क्या है सेम, और वेक्टर ए और वेक्टर बी के बीच का एंगल कितना हो थीटा। जैसे कि मान लो कि एक वेक्टर ए इधर हो, इसका मैग्नीट्यूड कितना है ए, और एक वेक्टर बी इधर हो, इसका मैग्नीट्यूड भी कितना हो ए। भले मैग्नीट्यूड सेम है लेकिन वेक्टर सेम नहीं, क्योंकि डायरेक्शन क्या है अलग, और दोनों वेक्टर के बीच का ये एंगल कितना है थीटा। तो अगर मैं इनका रिजल्ट इनको ऐड करूँ, ऐड करने से क्या आएगा, vector A plus vector B, इनको ऐड किया, वेक्टर ए और वेक्टर बी को ऐड करने से ये आया, और इसका जो मैग्नीट्यूड आएगा वो कितना आएगा, two A cos theta by two. याद रखना है इसको, ये हम लोग निकाल भी चुके हैं कंपोनेंट मेथड ऑफ एडिशन से, कंपोनेंट मेथड ऑफ एडिशन से इसको निकाल भी चुके हैं। वैसे आज मैं दोबारा इसको निकाल के दिखाऊँगा, पहले भी निकाल चुके हैं, आज भी इसको निकाल के दिखाऊँगा कि इनको ऐड करने से vector A plus vector B आएगा और इसका जो मैग्नीट्यूड आएगा, इसका जो मैग्नीट्यूड आएगा वो कितना आएगा, two A cos theta by two. Similarly अगर मैं इन दोनों वेक्टर को आपस में सब्ट्रैक्ट करूँ, वेक्टर ए और वेक्टर बी को आपस में सब्ट्रैक्ट करूँ, ए माइनस बी निकालूं, तो इस ए माइनस बी का जो मैग्नीट्यूड आएगा वो कितना आएगा, two A sine theta by two. मैं चाहता हूँ कि दोनों आपको याद रहे, लेकिन कंडीशन ये है कि दोनों का मैग्नीट्यूड क्या होना चाहिए, सेम। ये क्या होगा, two A cos theta by two, two A sine theta by two. जहां दोनों केस में, दोनों केस में थीटा क्या है, वेक्टर ए और वेक्टर बी के बीच का एंगल। ठीक, एक पॉइंट ये हुआ। दूसरा कि अगर इन दोनों वेक्टर का मैग्नीट्यूड सेम है तो vector A plus vector B और vector A minus vector B, दोनों वेक्टर हमेशा आपस में क्या होंगे, परपेंडिकुलर। मतलब अगर वेक्टर ए और वेक्टर बी का मैग्नीट्यूड सेम है तो ए और वेक्टर बी को ऐड करने से मान लो कि वेक्टर एक्स मिला या वेक्टर सी मिला, चलो वेक्टर एक्स मिला, और वेक्टर ए और वेक्टर बी को सब्ट्रैक्ट करने से मान लो कि वेक्टर वाई मिला, ये क्या हुआ एक्स और ये क्या हुआ वाई। तो अगर इन दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है तो वेक्टर एक्स और वेक्टर वाई आपस में क्या होंगे, परपेंडिकुलर। अगर इनका मैग्नीट्यूड सेम है तो ए प्लस बी और ए माइनस बी आपस में क्या होंगे, परपेंडिकुलर। ये आप, ये आपको याद रखनी है, वही चीज लिखा है, वही चीज यहाँ पे लिखी हुई है। तो, तो आपको तीन बातें याद रखनी है। अगर मैग्नीट्यूड सेम है तो इनके सम का magnitude two A cos theta by two, difference का magnitude two A sine theta by two, और वेक्टर का सम और वेक्टर का डिफरेंस आपस में क्या होगा? परपेंडिकुलर। वेक्टर को ऐड करने से भी वेक्टर मिलता है, सब्ट्रैक्ट करने से भी वेक्टर मिलता है, और ये नया वेक्टर और नया वेक्टर मतलब ए प्लस बी और ए माइनस बी आपस में क्या होंगे? परपेंडिकुलर। तो मैं चाहता हूं ये जो बात मैंने कही इसको ठीक से आप लोग अपनी कॉपी पर लिखें और आपको याद भी होना चाहिए प्रॉपरली, आपको ये याद भी होना चाहिए। इसको लिख लेंगे और आपको ये पूरा का पूरा जो मैंने कहा वो याद होना चाहिए आपको, ठीक है। चलो एक काम करते हैं, तीनों को हम लोग लाइन से प्रूफ करेंगे। पहले इसको प्रूफ करेंगे, फिर इसको प्रूफ करेंगे, फिर इसको प्रूफ करेंगे। ये ऑलरेडी हम लोग पहले ही प्रूफ कर चुके हैं, वैसे दोबारा प्रूफ करेंगे। देखते हैं कैसे। आ, आपको पता है कि vector A plus vector B की सिंपल सा vector A plus vector B का बहुत सिंपल सा कैलकुलेशन है, इसको मुझे करने दो, बहुत सिंपल सा है, तुम तो कर ही लोगे, मुझे कर लेने दो। Vector A plus vector B का मैग्नीट्यूड कितना होगा? फॉर्मूला क्या होता है? क्या होता है formula? A square plus B square plus two A B cos theta. और तुम्हें पता है कि अगर यहाँ पे दोनों का मैग्नीट्यूड क्या है? सेम, ए तो ए, ए है ही, बी भी कितना A, A square plus B square plus two A B cos theta. यहाँ A square plus A square two A square, two A square, और यहाँ भी टू ए स्क्वायर कॉमन लिया तो क्या आएगा? वन प्लस कॉस थीटा। अभी ऊपर देखा था वन प्लस कॉस थीटा क्या था? Two cos square theta by two. तो टू इंटू टू क्या हो गया? फोर, फोर का रूट कितना हो गया? टू। ए स्क्वायर का रूट कितना है? ए, और cos square theta by two का मतलब होता है कॉस थीटा बाई टू का whole square, cos square theta by two का मतलब कॉस थीटा बाई टू का होल स्क्वायर होता है। और इसको अगर रूट से बाहर निकालेंगे, रूट से बाहर निकालेंगे क्या बचेगा? कॉस थीटा बाई टू। तो ये आ गया vector A plus vector B का मैग्नीट्यूड। एक चीज तो प्रूफ हो गई, two A cos theta by two. कैसे प्रूफ किया मैंने? फॉर्मूले से प्रूफ किया। और सेम चीज हम लोग पहले ही प्रूफ कर चुके हैं by using component method of addition. अगर नहीं याद आ रहा तो पुराने क्लास में जाओ, उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग देखो, कंपोनेंट मेथड ऑफ एडिशन के लास्ट क्वेश्चन मैंने यही किया है, ठीक है। तो ये हम लोग शायद lecture फोर था, lecture फोर के लास्ट में हमने इसको प्रूफ किया हुआ है by using component method of addition. आज हमने फॉर्मूले से किया। चलो ए प्लस बी का मैग्नीट्यूड निकाला। अब ए माइनस बी का मैग्नीट्यूड कितना होगा? Under root A square plus B square minus two A B cos theta. A minus B का फॉर्मूला होता है A square plus B square minus two A B cos theta. A तो ए है ही, बी भी कितना A, A square plus A square क्या होगा? Two A square, two A square common लूंगा, टू ए स्क्वायर कॉमन लूंगा, क्या आएगा? वन माइनस कॉस थीटा। अभी ऊपर देखा था कि वन माइनस कॉस थीटा क्या था? Two sine square theta by two. अब टू इंटू टू क्या हो गया? फोर, फोर का रूट कितना होगा? टू। ए स्क्वायर का रूट कितना हो? ए, और sine square theta by two का रूट कितना हो जाएगा? Sine theta by two. इस तरह से हमने ये ए माइनस बी का मैग्नीट्यूड भी निकाल लिया। अभी मैंने कहा था ऊपर कि ये प्रूफ होंगे, प्रूफ हो गया। ए प्लस बी का मैग्नीट्यूड भी निकल गया और ए माइनस बी का मैग्नीट्यूड भी निकल गया। ए प्लस बी का magnitude two A cos theta by two, A minus B का magnitude two A sine theta by two, ये हो गया, ठीक है।
ठीक, याद रखना इस चीज को, इस फॉर्मूले को। ठीक, ये हो गया। अभी भी एक चीज प्रूफ करनी बाकी रह गई। क्या बाकी रह गया? क्या याद दिलाऊं कि अगर दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है तो दोनों वेक्टर को ऐड करने से जो नया वेक्टर मिला और सब्ट्रैक्ट करने से जो नया वेक्टर मिला वो आपस में क्या होगा? परपेंडिकुलर। ये प्रूफ करना है। चलो प्रूफ करते हैं। इनफैक्ट इसको मैंने क्वेश्चन की तरह बना दिया। देखो वही चीज, वही चीज लिखी हुई है क्या, कि अगर वेक्टर ए और वेक्टर बी का मैग्नीट्यूड सेम है then prove कि वेक्टर ए, ए और बी को ऐड करने से जो वेक्टर मिला और ए और बी को सब्ट्रैक्ट करने से जो वेक्टर मिला वो आपस में क्या होंगे? परपेंडिकुलर। ये हमें प्रूफ करना है। तो मैं चाहता हूं कि इसको आप लोग प्रूफ करो। वो तो घटिया चीज थी, वो मैंने प्रूफ कर दिया। ये अच्छी चीज है, ये तुम प्रूफ करो by using triangle rule of addition या पैरेललोग्राम मेथड ऑफ एडिशन, मतलब ग्राफ बना के, फिगर बना के, फिगर बना के तुम प्रूफ करने की कोशिश करो, होगा। कैसे भी करो, कैसे भी करो, तुम्हारी मर्जी, कैसे भी इसको प्रूफ करो। लेकिन मैं सजेशन, सजेशन दे रहा हूं कि पैरेललोग्राम मेथड ऑफ एडिशन का यूज करके तुम पहले ए प्लस बी ड्रॉ करो, ए माइनस बी ड्रॉ करो, तो तुम ड्रॉ करोगे तो अपने आप प्रूफ हो जाएगा। अरे ट्राई तो करो, टाइम लगेगा शायद इसको प्रूफ करने में, तो वीडियो को रोक के ट्राई करो आप लोग, वीडियो को रोको। ठीक है, तो मैं प्रूफ करने जा रहा हूं इसको अब। ठीक है, देखिए इधर, चलो ये ड्रॉ कर दिया मैंने फिगर, यहां पर मैंने ये फिगर ड्रॉ कर दिया। एक मिनट रुको, हम्म, देखिए यहां पर देखो मैंने ए की लेंथ और बी की लेंथ क्या ली है? सेम। मतलब वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड यहां पे ए है, वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड अगर यहां पर ए है तो वेक्टर बी का मैग्नीट्यूड भी कितना ए, और वेक्टर बी का मैग्नीट्यूड ए है तो माइनस बी का मैग्नीट्यूड भी कितना होगा? ए। ठीक है, तुम पहले सिर्फ इनको मत देखो, तुम इसको मत देखो, तुम, तुम बी को मत देखो, पहले तुम सिर्फ इनको मत देखो, तुम खाली वेक्टर ए और बी को देखो। जहां ए का हेड है वहां क्या है? बी, सॉरी सॉरी सॉरी, जहां ए का टेल है वहां क्या है? बी का टेल। पैरेललोग्राम मेथड में दोनों का टेल एक साथ, जहां ए का टेल वहां बी का भी टेल। ए के हेड से मैंने एक लाइन, बी के हेड से एक लाइन ड्रॉ किया ए के पैरेलल, और ए के हेड से एक लाइन ड्रॉ किया बी के पैरेलल, तो क्या बन गया? एक पैरेललोग्राम बन गया। ए के हेड से बी के पैरेलल, बी के हेड से ए के पैरेलल। अब ड्रॉ करेंगे रिजल्टेंट। रिजल्टेंट कहां से स्टार्ट होगा? दोनों के टेल से। रिजल्टेंट दोनों के टेल से स्टार्ट होगा। और ये रिजल्टेंट है, किसका रिजल्टेंट है? ए और बी का रिजल्टेंट है। और अगर ए और बी का रिजल्टेंट है, रिजल्टेंट का मतलब क्या होता है? प्लस।
हाँ तो ये रिजल्टेंट है, तो ये क्या बन गया? Vector A plus vector B, ये बन गया, ठीक है, ये हो गया। अच्छा, अब मुझे ड्रॉ करने दो vector A minus vector B. ये देखो तुम, बी किधर है? ऊपर, तो माइनस बी किधर होगा? नीचे। अब तुम ये देखो नीचे वाला, ये, ये देखो पैरेललोग्राम, ए के हेड से माइनस बी के पैरेलल, फिर माइनस बी के हेड से ए के पैरेलल। अब ड्रॉ करूँगा रिजल्टेंट, रिजल्टेंट नीचे वाला फिगर देखो, रिजल्टेंट दोनों के टेल से स्टार्ट होकर यहाँ पे खत्म होगा। रिजल्टेंट का मतलब क्या होता है? प्लस, किसका प्लस? इन दोनों का प्लस, और इन दोनों का प्लस का मतलब क्या होता है? Vector A minus vector B. यहाँ तुम एकदम फिगर में एकदम तुम क्लियर देख सकते हो कि वेक्टर ए और वेक्टर बी का मैग्नीट्यूड क्या है? सेम। मैंने यहाँ पे मान लिया है, मैंने यहाँ माना है कि वेक्टर ए और वेक्टर बी का मैग्नीट्यूड सेम है। मतलब अगर ए का मैग्नीट्यूड ए है तो बी का मैग्नीट्यूड भी कितना है? ए। ठीक, इसकी लेंथ ए, इसकी लेंथ ए, इसकी लेंथ ए, ठीक है। तुम बताओ, अगर यहाँ से ये लेंथ ए है तो यहाँ से लेकर यहाँ तक ये लेंथ भी कितनी होगी? ए। अरे सामने है। इस ट्रायंगल को तुम देखो, इस ट्रायंगल को, ये लेंथ कितनी है? ए। ये लेंथ कितनी है? ए। और इस ट्रायंगल को देखो, ये लेंथ कितनी? ए। ये ए है तो ऑब्वियसली ये लेंथ भी कितनी होगी? ए। ठीक, एक बार मैं फिर से आपको मौका दे रहा हूँ, वीडियो को रोक के, जो मैंने फिगर ड्रॉ कर दिया, अभी भी एक मौका दे रहा हूँ, जल्दी से वीडियो को रोक के प्रूव करने की कोशिश करो कि ये वेक्टर और ये वेक्टर आपस में परपेंडिकुलर है। ट्राई करो। ठीक है, मैं करता हूँ, देखे इधर, लेट से, लेट से माना कि ये एंगल अल्फा है, अगर ये एंगल अल्फा है तो ये एंगल कितना होगा? सोचो, तुम इस ट्रायंगल को देखो, बताओ अगर ये एंगल अल्फा है तो ये कितना होगा? बिल्कुल सही, अल्फा होगा। क्यों? ये लेंथ इस ट्रायंगल का, ये लेंथ और ये लेंथ सेम है तो उनके आमने सामने के एंगल भी क्या होंगे? सेम। इसके सामने अगर ये अल्फा है तो सामने भी एंगल कितना होगा? अल्फा। लेंथ सेम है तो एंगल क्या होंगे? सेम। ये हो गया अल्फा। ठीक, अब तुम इस ट्रायंगल को देखो, इस ट्रायंगल को देखो, इसको लेट से कि ये एंगल बीटा है, अगर ये एंगल बीटा है तो ये एंगल भी बीटा होगा। सही सोच रहे हो? क्यों? ये लेंथ और ये लेंथ क्या है? सेम। इस लेंथ के सामने वाला एंगल बीटा है तो इस लेंथ के सामने वाला एंगल भी कितना होगा? बीटा। ये हो गया। अब देखो तुम, अब मैं इस ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ, ये बड़े वाले ट्रायंगल की, ध्यान से देखो, इस ट्रायंगल को देखो, इस ट्रायंगल का ये वाला एंगल कितना है? ये एंगल अल्फा। इस ट्रायंगल का ये एक एंगल कितना है? अल्फा। ये दूसरा एंगल कितना है? बीटा। और ये एंगल कितना है? ये वाला एंगल अल्फा प्लस बीटा। तो तीन एंगल हैं, एक ट्रायंगल के तीन एंगल, एक अल्फा है, एक बीटा है और एक अल्फा प्लस बीटा है। और एक ट्रायंगल के तीन एंगल का सम कितना होता है? 180। अल्टीमेटली ये भी तो क्या है? अल्फा प्लस बीटा, तो ये कितना हो गया? टू अल्फा प्लस बीटा। तो टू अल्फा प्लस बीटा कितना हो गया? 180। तो अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू जो आई वो कितनी आ गई? 90 डिग्री। और अल्फा प्लस बीटा अगर 90 आ गया, इसका मतलब प्रूफ हो गया कि ये वेक्टर और ये वेक्टर आपस में क्या है? परपेंडिकुलर। तो प्रूफ होता है हमारा आंसर कि दोनों वेक्टर आपस में परपेंडिकुलर। कितने सिंपल तरीके से ये प्रूफ हो गया कि दोनों वेक्टर आपस में परपेंडिकुलर होंगे। ठीक है, ठीक से इसको ड्रॉ कर लो जल्दी से। अच्छा तरीका था ये, बहुत ही सिंपल तरीका है। कितने सिंपल तरीके से प्रूफ हुआ कि a plus B और a minus B आपस में परपेंडिकुलर होंगे। वैसे इससे भी एक सिंपल तरीका है जो आगे मैं आप लोगों को बताऊंगा, इससे भी और सिंपल तरीका है, ये भी बहुत सिंपल है, इससे भी सिंपल तरीका है प्रूफ करने का। फिलहाल तो ये प्रूफ हो गया। इसका मतलब, ये आने का मतलब होता है कि a plus B और a minus B आपस में क्या होंगे? परपेंडिकुलर। हेंस प्रूफ्ड। ठीक, चलो ये हो गया अच्छा तरीका। चलो लिख लेंगे इसको, इसको ठीक से लिख लेंगे आप लोग। एक और तरीका बता रहा हूं, लेकिन लंबा तरीका है, इससे भी, इससे भी अच्छा तरीका वो बाद में बताऊंगा, बाद में बताऊंगा मैं आप लोग को। लेकिन एक और तरीका बताने जा रहा हूं जो इससे लंबा तरीका है। तो क्यों बता क्यों रहा हूं, हो सकता है कि आपने सोचा हो वो चीज, इसलिए मैं बता दे रहा हूं। लंबा है, ठीक है, जान, जानो तुम, भले लंबा तरीका है, लेकिन तुम जानोगे तो तुम्हारा दिमाग खुलेगा, तुम और तुम्हारी सोचने की क्षमता बढ़ेगी। देखते हैं कैसे करूं। यहां देखो, आ, ये सब हटाता हूं मैं एंगल, नहीं कुछ ज्यादा ही हट गया। हम्म, ठीक है, वापस मैं इसी ट्रायंगल की बात करूं, इस बड़े ट्रायंगल की। हमें क्या प्रूफ करना है कि ये लेंथ और ये लेंथ आपस में क्या है? परपेंडिकुलर। यही तो मुझे प्रूफ करना है। तो देखना इधर ए प्लस बी और ए माइनस बी परपेंडिकुलर है। इस ट्रायंगल में हमें प्रूफ करना है कि ये दोनों परपेंडिकुलर है। चलो बताओ ए प्लस बी अभी हमने ऊपर पढ़ा, इस ए प्लस बी का मैग्नीट्यूड कितना आया था? मैग्नीट्यूड का मतलब लंबाई कितनी आई थी? Two A cos theta by two. इस ए प्लस बी का मैग्नीट्यूड क्या आया था? Two A cos theta by two. और इस ए माइनस बी का मैग्नीट्यूड कितना आया था? Two A sine theta by two. Magnitude का मतलब क्या होता है? लेंथ। मतलब इस बड़े ट्रायंगल का ये लेंथ, इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड, ये लेंथ क्या आई थी? ऊपर देखा था two A cos theta by two. और इसकी लेंथ क्या आई थी? Two A sine theta by two. और इसकी लेंथ कितनी? इस बड़े वाली पूरी लेंथ कितनी है? ए प्लस ए कितना? टू ए। तो इस ट्रायंगल की ये लेंथ कितनी है? Two A cos theta by two. ये लेंथ कितनी है? Two A sine theta by two. और ये लेंथ कितनी है? टू ए। अगर इन दोनों के स्क्वायर का सम इसके स्क्वायर के बराबर है, अगर है तो ट्रायंगल कैसा होगा? राइट एंगल ट्रायंगल। और राइट एंगल ट्रायंगल होने का मतलब ये एंगल क्या हो जाएगा? 90। तो प्रूफ हो जाएगा कि ये और ये आपस में क्या है? परपेंडिकुलर। तो तुम चेक कर लेना, आएगा। तुम इसका स्क्वायर कर लेना, क्या आएगा? Four A square cos square theta by two, four A square sine square theta by two. इनका सम, इनका सम करो तो फोर ए स्क्वायर कॉमन आएगा और cos square theta by two plus sine square theta by two क्या होगा? वन। तो इनके स्क्वायर का सम कितना है? फोर ए स्क्वायर। इनके स्क्वायर का सम क्या है? फोर ए स्क्वायर। और इसका स्क्वायर कितना है? टू ए का स्क्वायर, मतलब फोर ए स्क्वायर। आ तो गया। इन दोनों के स्क्वायर का सम तीसरे के स्क्वायर के बराबर है। तो ट्रायंगल कैसा है? राइट एंगल ट्रायंगल, मतलब ये दोनों आपस में क्या हुए? परपेंडिकुलर। ये भी प्रूफ हो गया। ये भी अच्छा तरीका है, लेकिन मुझे ज्यादा अच्छा तरीका ये लगता है इन दोनों में, ठीक। लेकिन अगर आपने ये भी सोचा है तो अच्छी बात है, दिमाग लगाया आपने, मैं ये नहीं करा। अगर आपने इस तरीके से सोचा है तो ये भी आपने अच्छा दिमाग लगाया है इस तरीके से सॉल्व करने के लिए, ठीक। तो ये हो गया। चलो अब थोड़ी देर के लिए दूसरी बात करते हैं। हो गया प्रूफ। हम्म, एक मिनट, ठीक है, चलो एक मिनट रुको आप लोग। हम्म, देखिए, चलो अभी मैं दूसरी बात कर रहा हूं। हाँ, ये कौन है? वेक्टर ए। ये कौन है? वेक्टर बी। जहां ए का टेल है वहां बी का टेल, बी के हेड से ए के पैरेलल, ए के हेड से बी के पैरेलल, टेल से लेकर यहां तक ड्रॉ की लाइन, ये कौन सा है? वेक्टर एक्स। और हेड से हेड ड्रॉ किया तो ये कौन सा? Vector Y. Tell से लेकर यहां तक ड्रॉ किया तो ये कौन सा वेक्टर है? वेक्टर एक्स। और हेड से हेड एक वेक्टर ड्रॉ किया, वेक्टर वाई है। जल्दी बताओ वेक्टर एक्स कौन है? फटाफट बताओ क्या है वेक्टर एक्स? वेक्टर एक्स क्या है जल्दी बताओ।
बिल्कुल सही। अरे अरे याद करो parallelogram method of addition, resultant दोनों टेल, पैरेललोग्राम मेथड में रिजल्टेंट दोनों के टेल से स्टार्ट होकर यहाँ पे खत्म होता है। तो वेक्टर एक्स जो होगा वो कौन होगा? Vector A plus vector B. आ गया वेक्टर एक्स, बिल्कुल सही सोचा आपने। Vector x equals to vector A plus vector B, ये तो है ही, ये तो हम लोग पढ़ ही रहे हैं कई देर से। अच्छा, लेकिन वेक्टर वाई सोचो क्या होगा? वेक्टर वाई, जल्दी जल्दी, ये वेक्टर वाई क्या होगा बोलो? दिखाता हूं मैं वेक्टर वाई क्या होगा, फटाफट देखो। ये ड्रॉ किया मैंने माइनस बी, ध्यान से देखना, ये माइनस बी ड्रॉ किया, माइनस बी के हेड से ए के पैरेलल, ए के हेड से माइनस बी के पैरेलल। तुम ऊपर मत देखो, ऊपर मत देखो, सिर्फ नीचे देखो। ये क्या बन गया? पैरेललोग्राम। रिजल्टेंट दोनों के टेल से स्टार्ट होगा, रिजल्टेंट दोनों के टेल से स्टार्ट होगा, यहां पे होगा। ये पैरेललोग्राम मेथड में रिजल्टेंट दोनों के टेल से स्टार्ट होकर यहां पे गया। रिजल्टेंट का मतलब क्या होता है? प्लस। किसका प्लस? इन दोनों का प्लस, दिस प्लस दिस, इसका मतलब क्या होगा? Vector A minus vector B, ये वाला वेक्टर। तुम कहोगे वाई निकालना था तो मैं ये क्यों निकाल रहा हूं? अरे बेवकूफ हो, ध्यान से देखो, ये लेंथ और ये लेंथ क्या होगा? सेम, मतलब इसका मैग्नीट्यूड और इसका मैग्नीट्यूड क्या होगा? सेम, और दोनों आपस में क्या है? पैरेलल, मतलब डायरेक्शन भी क्या होगा? सेम। तो इस वेक्टर और इस वेक्टर का डायरेक्शन क्या है? सेम, मैग्नीट्यूड क्या है? सेम, तो ये वेक्टर और ये वेक्टर क्या है? सेम। इसका मतलब वेक्टर वाई इक्वल्स टू क्या है? Vector A minus vector B. Vector Y equals to क्या है? Vector A minus vector B. आया? अरे देखो तो वाई क्या हो गया? ए माइनस बी आ गया। लेकिन थोड़ा थोड़ा सा लंबा तरीका है वाई समझने का, वाई को समझने का थोड़ा सा ही लंबा तरीका है। मैं एक और सिंपल तरीका आप लोग बता रहा हूं वाई को समझ। हटाओ ये सब, हटाओ इस लंबे तरीके को। तुम थोड़ी देर के लिए एक मिनट रुको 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 रुको, वेट करो। हाँ, तुम थोड़ी देर के लिए तुम, मैं इसको हटाता हूं, एक मिनट दोस्त रुको तो। वेक्टर एक्स हटा दिया मैंने, इसको हटा दिया, ये हटा दिया। हाँ चलो, अब तुमको कौन दिख रहा है? वेक्टर ए दिख रहा, वेक्टर बी दिख रहा और वेक्टर वाई दिख रहा। ए बी और वाई। इसमें तुम क्या देखो? ट्रायंगल रूल ऑफ एडिशन को देखो, ध्यान से देखो, इसमें ट्रायंगल रूल ऑफ एडिशन को देखने की कोशिश करो। बताओ इनमें से कोई एक वेक्टर बाकी दोनों का क्या रिजल्टेंट है? कौन रिजल्टेंट है? ए इन दोनों का रिजल्टेंट है कि बी इन दोनों का रिजल्टेंट है कि वाई इन दोनों का रिजल्टेंट है? बताओ जल्दी बताओ कि कौन किसका रिजल्टेंट है, जल्दी बताओ इस फिगर को देख के।
तुम देखो बी को मैं बोलूं फर्स्ट वेक्टर, वाई को मैं बोलूं सेकंड वेक्टर, तो जहां पे फर्स्ट का हेड है वहां सेकंड का टेल, जहां बी का हेड वहां वाई का टेल, वाई का टेल। और ए कहां से कहां तक है, फर्स्ट के टेल से सेकंड के हेड तक, बी के टेल से वाई के हेड तक। तो ए क्या होगा, बी और वाई का रिजल्टेंट। एकदम क्लियर दिख रहा फिगर में कि जो वेक्टर ए है, जो वेक्टर ए है वो वाई और बी का क्या है, रिजल्टेंट। देखो B plus Y, B plus Y equal to क्या, ए। याद करो ट्रायंगल रूल ऑफ एडिशन। तो यहाँ पे वाई इक्वल टू कितना आ गया, ए माइनस बी। कितना सिंपल तरीका ये, ये तो इतना सिंपल तरीका कि इसको आप मन में, मन में ही तुम देख सकते हो, एकदम मन में कि b plus y equal to क्या, ए। कोई फिगर ड्रॉ नहीं करना, फेंक दो पेन को। b plus y equal to क्या, ए, तो y, b plus y equal to a है, तो वाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, ए माइनस बी। आया ये सिंपल तरीका, देख लो फिर से एकदम देख लो। इस पैरेललोग्राम मेथड से क्लियर है कि x कौन होगा, a plus B, और y निकालने के लिए ट्रायंगल रूल देखो, ट्रायंगल को देखो, triangle b plus y equal to a है और b plus y equal to a है, तो y कितना हो गया, a minus B. तो याद रखना a और b से मिलकर जो तुम पैरेललोग्राम बनाओगे उन दोनों में से एक वेक्टर क्या होगा, उनका सम, और दूसरा वेक्टर क्या होगा, उसका डिफरेंस। Y क्या होगा, a minus B. लेकिन ध्यान रखना अगर मैं, अगर मैं इसका एरो ऊपर ले आऊं, अगर मैं इसका एरो नीचे ना हो जाके हेड ऊपर हो, हेड, हेड नीचे ना हो के हेड ऊपर हो, तो फिर ये y क्या होगा, फिर ये y a minus B नहीं, क्या होगा y, क्या होगा y, बोलो। अगर मान लो मैं ये कह रहा हूं, हाँ तुम यहां पे देखो ये a ये y, अब तुम इस फिर से इस ट्रायंगल को देखना, इस ट्रायंगल को तुम देखना तो तुम्हें क्या दिखाई देगा, a plus y equal to क्या दिखाई देगा, b, a plus y, देखो ना। अब a जहां पे a का हेड है, जहां पे a का हेड वहां y का टेल, तो a plus y equal to क्या है, b, तो y equal to कितना हो जाएगा, b minus a। तो तुम ध्यान रखना, गलती मत करना, y a minus b भी हो सकता है, b minus a भी हो सकता है। ध्यान देना कि y तुमने a से b दिखाया है कि b से a दिखाया है, वो क्लियर हो जाएगा। फिगर से देख के तुम्हें क्लियर हो जाएगा कि y a plus b होना है कि b plus a होना है। ठीक है, फिलहाल इस फिगर में मैं फिर से बोलता हूं b plus y, b plus y equal to a है, तो y कितना हो गया, a minus b। तो ठीक है, x फिर से x a plus b और y क्या है, a minus b, ये हो गया। ठीक, ठीक है, अब मैं आता हूं वापस यहां पे। अच्छा, मैं चाहता हूं इसको लिख लेना, वीडियो को रोक के इसको लिख लेना, ठीक है, इंटरेस्टिंग है ये। वापस मैं पीछे वहीं पे आता हूं, फिर से वही बात, ए और बी का मैग्नीट्यूड क्या है? सेम। तो प्रूफ करना आपको कि ए प्लस बी और ए माइनस बी आपस में क्या होंगे? परपेंडिकुलर, ये प्रूफ करना है। मैंने कहा था कि इससे भी सिंपल जो मैंने प्रूफ किया था ना, अल्फा प्लस बीटा इक्वल्स 90, पहला मेथड, मैंने कहा था उससे भी सिंपल मेथड बताऊंगा प्रूफ करने के लिए। वो मौका आ गया, अब मैं बताने जा रहा हूं, लेकिन तुम सोच लो कि वो मौका, वो क्या है मेथड, जल्दी सोचो। वो नया मेथड क्या है? बहुत सिंपल मेथड, जिससे कि बहुत इजीली प्रूफ हो जाएगा कि ए प्लस बी और ए माइनस बी आपस में क्या होंगे? परपेंडिकुलर। सोचो सोचो जल्दी। ठीक है, अब मैं करता हूं, मुझे करने दो। देखे इधर, मैं कर रहा हूं अब। ये कौन है? वेक्टर ए। ये कौन है? Vector B. Vector B, जहां पे ए का टेल वहां बी का भी टेल। बी के हेड से एक लाइन ड्रॉ किया ए के पैरेलल, ए के हेड से एक लाइन ड्रॉ किया बी के पैरेलल। अभी आज ही हमने पढ़ा कि ये वाला वेक्टर कौन होगा। अच्छा एक चीज तुम ये बताओ, यहां पर जो हम लोग देख रहे हैं इसमें ए और बी का मैग्नीट्यूड सेम है और ए और बी का मैग्नीट्यूड सेम है, मतलब ये लेंथ और ये लेंथ सेम है, और अगर दोनों लेंथ सेम है तो ये पैरेललोग्राम क्या बन जाएगा? रोम्बस। अगर लेंथ सेम है तो चारों की लेंथ क्या हो जाएगी? सेम, तो क्या बन जाएगा? रोम्बस, रोम्बस बन जाएगा। और तुमको पता है कि ये जो होगा ये कौन होगा? अभी आज ही पढ़ा, अभी देखिए ए प्लस बी होगा, और ये कौन सा वेक्टर होगा? ये होगा ए माइनस बी होगा। क्या प्रूफ हो गया? कितना सिंपल तरीका, बिना पेन उठाए तुम क्या प्रूफ कर सकते हो? बिल्कुल। कैसे? तुम एक मन में ही चाहो तो तुम एक पैरेललोग्राम बनाओगे, और चूंकि इनकी लेंथ सेम है तो पैरेललोग्राम क्या बन जाएगा? रोम्बस। एक डायगोनल क्या होगा उस रोम्बस का? एक डायगोनल क्या होगा? ए प्लस बी। दूसरा डायगोनल क्या होगा? ए माइनस बी। और तुमको पता है कि एक रोम्बस के, रोम्बस के दोनों डायगोनल, रोम्बस के दोनों डायगोनल एक दूसरे को परपेंडिकुलरली कट करते हैं, पर ये होता है रोम्बस के लिए परपेंडिकुलर होता है। तो प्रूफ हो गया कि A plus B perpendicular to A minus B. कितने सिंपल तरीके से प्रूफ हुआ। मन में ही तुम, मन में ही तुम फिगर ड्रॉ करोगे, तुमको अच्छा ए और बी का मैग्नीट्यूड सेम है, तुम पैरेललोग्राम ड्रॉ करोगे और वो पैरेललोग्राम क्या बन जाएगा? रोम्बस। एक, एक डायगोनल ए प्लस बी, एक ए माइनस बी, और दोनों आपस में परपेंडिकुलर होते हैं रोम्बस का, तो A plus B perpendicular to A minus B. कितने सिंपल तरीके से हो गया प्रूफ। ड्रॉ कर लेना इसको, इसको भी जहां पे लिखा था उसके बगल में इसको भी ड्रॉ कर लेना, A plus B A minus B, ये हो गया। समझ गए? मजा आया? चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
ये तो देख लिया था, तो अभी, अभी थोड़ी देर पहले हमने देखा। तुम ये बताओ, इसकी बात नहीं कर रहा मैं, ये बात हो चुकी है। कौन बड़ा होता है, कौन बड़ा होता है? A plus B, vector A plus vector B कि vector A minus vector B? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, कौन बड़ा होता है, vector A plus vector B कि vector A minus vector B? बड़ा होता है मतलब किसका मैग्नीट्यूड ज्यादा होता है? ए प्लस बी का मैग्नीट्यूड की ए माइनस बी का मैग्नीट्यूड, किसका? याद रखना, वेक्टर में माइनस के आने से नुकसान नहीं होता, बस नया वेक्टर बन जाता है। वेक्टर बी राइट है तो माइनस बी किधर होगा? लेफ्ट। तुम ये मत सोचना कि ये हमेशा बड़ा होगा और ये हमेशा छोटा होगा, बिल्कुल नहीं। ये भी बड़, सुनो, ऐसा भी हो सकता है कि ये बड़ा हो और ये क्या हो, छोटा। लेकिन ऐसा भी हो सकता है किसी एग्जांपल में कि ये इसकी लेंथ क्या हो ज्यादा, इसका मैग्नीट्यूड क्या हो ज्यादा और इसका मैग्नीट्यूड क्या हो कम। वो सब डिपेंड करेगा कि ए और बी के बीच का एंगल कितना है। जैसे कि देखो, चलो मैं यहां पे ड्रॉ कर रहा हूं, इससे मतलब नहीं। देखो इधर, लेट से ये कौन सा है, ये वेक्टर ए है, फटाफट देखो, और ये वेक्टर बी है, तो ये कौन होगा, माइनस बी। ये ए, ये बी और ये माइनस बी। बी के हेड से ए के पैरेलल, ए के हेड से बी के पैरेलल, तो ये जो होगा ये कौन सा वेक्टर होगा, ए प्लस बी। ये कौन सा वेक्टर होगा, ए प्लस बी, और ये कौन सा वेक्टर होगा, ए माइनस बी। तुम इस फिगर में देखो एकदम क्लियर दिख रहा है कि इस फिगर में ए प्लस बी बड़ा है और ए बड़ा है और ए माइनस बी छोटा है। तो याद रखना, अगर ए और बी के बीच का एंगल 90 से कम है, अगर ए और बी के बीच का एंगल 90 से कम है तो A plus B, vector A plus vector B का मैग्नीट्यूड ज्यादा होगा और vector A minus vector B का मैग्नीट्यूड क्या होगा, कम। मैं फिर से दिखा देता हूं, फिर से एक बार फिर से देख लो। ये देखो, ये वेक्टर ए हो, ये कौन है, वेक्टर बी। ट्रायंगल रूल दिखा रहा हूं, ट्रायंगल रूल दिखा रहा हूं, और ये एंगल थीटा तुम देख सकते हो 90 से कम है, इसमें और क्लियर समझ में आएगा। थीटा क्या है, 90 से कम, तो ये कौन सा वेक्टर है, vector A plus vector B, और ये कौन सा वेक्टर है, vector A minus vector B. तो देखो अगर वेक्टर ए और वेक्टर बी के बीच का एंगल 90 से कम है तो ए प्लस बी बड़ा होगा और ए माइनस बी क्या होगा, छोटा। लेकिन वही अगर, अगर मान लो ये कौन है, वेक्टर ए, और ये कौन है, वेक्टर बी, तो अब तुम देखो यहां पर ए और बी के बीच का एंगल 90 से क्या है, ज्यादा। अगर ऊपर बी है तो नीचे कौन होगा, माइनस बी। तो ये वेक्टर कौन कहलाएगा, vector A plus vector B, और ये वेक्टर क्या कहलाएगा, vector A minus vector B. तो यहां पे देखो जब एंगल 90 से ज्यादा है तो ए प्लस बी छोटा हो गया और ए माइनस बी बड़ा हो गया।
तो देखो यहाँ a plus B बड़ा, a minus B छोटा, और यहाँ a a plus B छोटा है और a minus B बड़ा है, तो कोई भी बड़ा और कोई भी छोटा हो सकता है। अब मेरा आपसे क्वेश्चन है कि क्या ऐसा हो सकता है कभी दोनों का मैग्नीट्यूड सेम हो? मैं वेक्टर सेम नहीं पूछ रहा हूं, क्या ऐसा हो सकता है कि दोनों का मैग्नीट्यूड सेम हो? क्या ये पॉसिबल है? बड़ा छोटा, छोटा बड़ा, लेकिन क्या ऐसा हो सकता है कि दोनों का लेंथ मतलब दोनों का मैग्नीट्यूड सेम हो? पॉसिबल है? हाँ। कब? कब? ये एंगल 90 से कम, ये एंगल 90 से ज्यादा, तो कब पॉसिबल है कि लेंथ बराबर हो? बिल्कुल सही सोच रहे हो। कब? जब उनके बीच का एंगल कितना हो? 90। जब उनके बीच का एंगल कितना हो? 90। ये देखो, ये रहा फिगर, यहां पे देखो ए और बी आपस में क्या है? Perpendicular. A perpendicular to B, B ऊपर, माइनस बी किधर होगा? नीचे। तो ये कौन होगा? ए प्लस बी, और ये कौन होगा? ए माइनस बी। एकदम क्लियर दिख रहा है कि इसकी लेंथ और इसकी लेंथ क्या होगी? सेम। इनफैक्ट अगर मैं इसकी लेंथ निकालूं तो पाइथागोरस थ्योरम से, पाइथागोरस थ्योरम से ए प्लस बी का मैग्नीट्यूड कितना आएगा? Under root A A square plus B square. देखो ना, अरे ये ए है, ये बी है, तो A square plus B square, ऐसे ही ये ए बी, इसका भी मैग्नीट्यूड, इसका भी, दोनों का मैग्नीट्यूड क्या आएगा? सेम। इसका भी मैग्नीट्यूड क्या आएगा? Under root A square plus B square, ये आएगा। आ गया। कब? तो याद रखना, if A perpendicular to B, तो ए प्लस बी का मैग्नीट्यूड और ए माइनस बी का मैग्नीट्यूड, दोनों का मैग्नीट्यूड आपस में क्या होगा? सेम, इक्वल होगा। और किसके इक्वल होगा? Under root A square plus B square के। ठीक है, क्या इसके पहले भी यही चीज पढ़ रहे थे हम लोग? नहीं, तुम कंफ्यूज मत होना। ऊपर हमने कुछ अलग प्रूफ किया है, ये अलग कुछ प्रूफ हो रहा है, पीछे कुछ और था, ये कुछ और है, तुम कंफ्यूज मत हो। मैं बताऊं पीछे हमने क्या देखा था। देखो इधर, पीछे हमने देखा था कि अगर ए और बी का मैग्नीट्यूड सेम हो, चाहे एंगल कुछ भी हो, ऊपर हमने क्या देखा था, ये फर्स्ट स्टेटमेंट अलग है और सेकंड अलग है। तो फर्स्ट क्या था? ऊपर, ऊपर कि अगर दो वेक्टर का मैग्नीट्यूड सेम हो, चाहे उनके बीच का एंगल कुछ भी हो, तो then A plus B perpendicular to A minus B. ये देखा था ऊपर हमने, जिसको हमने रोम्बस से प्रूफ किया था। रोम्बस से प्रूफ किया था कि A plus B perpendicular to A minus B. कब? जब ए और बी का मैग्नीट्यूड क्या है? सेम, पीछे। और अभी जो देखा, तुरंत तुरंत जो देखा वो क्या है कि अगर, अगर ए और बी परपेंडिकुलर हैं, if A perpendicular to B, if A perpendicular to B, then Then, if then A plus B का मैग्नीट्यूड और ए माइनस बी का मैग्नीट्यूड क्या होगा? सेम। तुम देख लो दोनों में डिफरेंस। इसको हमने ऊपर प्रूफ किया था बाय यूजिंग रोम्बस, रोम्बस से ही प्रूफ किया था और alpha plus beta equal to 90 proof किया था। वो ये चीज थी कि अगर मैग्नीट्यूड सेम है ए प्लस बी और ए माइनस बी परपेंडिकुलर होगा। और अभी हमने क्या प्रूफ किया कि अगर दो वेक्टर परपेंडिकुलर हों तो इनका सम का मैग्नीट्यूड और डिफरेंस का मैग्नीट्यूड क्या होगा? सेम। ये हो गया, समझ गए? तुम देख लो इसको, मैं चाहता हूं इसको तुम दोनों को एक साथ लिख लो, दोनों को एक साथ लिख लो, जिससे कभी तुम कभी एक महीने बाद दो महीने बाद तुम रिवाइज करो तो तुम्हें कोई भी कंफ्यूजन ना रह जाए। ये एक अलग स्टेटमेंट, ये एक अलग स्टेटमेंट। अच्छी बात है, हो गया, लिख लिया आप लोगों ने। आगे बढ़ता हूं एक नए क्वेश्चन के लिए। क्वेश्चन क्या है? ये पॉइंट ए है, ये बी है और ये डी है। कोई कार सर्कुलर मोशन कर रही है, एक बॉडी सर्कुलर मोशन कर रही with speed v, with constant speed v, मतलब यहां भी स्पीड क्या है वी, यहां भी स्पीड क्या है वी और यहां भी स्पीड क्या है वी। क्या वेलोसिटी बदल रही है? हाँ, क्योंकि डायरेक्शन बदल रहा, स्पीड नहीं बदल रही, मतलब वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड नहीं बदल रहा, लेकिन डायरेक्शन बदल रहा तो वेलोसिटी बदल रही। एक ही वेलोसिटी ऊपर, कह सकते हो कि vector V A, vector V A upward है, वेक्टर बी भी लेफ्ट है और vector B V D downward है। तो पूछा है कि change in velocity for one quarter of revolution, one quarter of revolution कहां से कहां तक? ए से बी तक। ए से बी तक की चेंज इन वेलोसिटी पूछी है, तो ए से बी तक की चेंज इन वेलोसिटी क्या होगी? फाइनल माइनस इनिशियल, ये पूछा है। ये पहला क्वेश्चन है। और फिर दूसरा क्वेश्चन क्या है? फिर पूछा है, पहले क्या, change in velocity for one quarter of revolution, one quarter of revolution and for half of revolution. मतलब पहले पूछा ए से बी तक की चेंज इन वेलोसिटी और बाद में पूछा ए से लेकर दिल्ली तक की, दिल्ली तक की चेंज इन वेलोसिटी। चेंज क्या होगा? Final velocity minus initial velocity. ये हम लोगों को सॉल्व करना है। मैं मौका दे रहा हूं आप लोग को, जल्दी सॉल्व करो इनको। ए से बी तक का चेंज निकालो, उसके बाद ए से डी तक का चेंज निकालो, जल्दी करो। हाँ, मैं चाहता हूं कि आप लोग ट्रायंगल रूल का, ट्रायंगल रूल ऑफ एडिशन का यूज करते हुए जल्दी से आप लोग चेंज इन वेलोसिटी को निकालें, चेंज इन वेलोसिटी को निकालें ट्रायंगल रूल का यूज करते हुए।
ठीक है, चलो मैं निकालता हूं। ठीक है, वीडियो को रोक के आप निकालें। ठीक है, मैं निकाल रहा हूं, देखो इधर कैसे। Vector VB, vector VB किधर है? वेक्टर वीबी किधर है? लेफ्ट। वेक्टर वीबी किधर है? लेफ्ट। और वेक्टर वीए किधर है? ऊपर। तो माइनस वीए किधर होगा? नीचे। वेक्टर वीबी किधर है? लेफ्ट। और वेक्टर वीए किधर है? ऊपर। तो माइनस वीए किधर होगा? नीचे, माइनस वीए। अब ड्रॉ करूंगा रिजल्टेंट, फर्स्ट के टेल से लेके सेकंड के हेड तक ये रिजल्टेंट है। किसका रिजल्टेंट? इन दोनों का। रिजल्टेंट का मतलब क्या होता है? प्लस। और this plus this, this plus this का मतलब क्या होगा? वीबी माइनस वीए। ये आ गया हमारा चेंज इन वेलोसिटी आ गया, आ गया वीबी माइनस वीए, ये आ गया। ठीक, डायरेक्शन ए, ए से लेके बॉम्बे तक का चेंज इन वेलोसिटी का डायरेक्शन आ गया। और मैग्नीट्यूड की बात करें तो आपको पता है कि स्पीड v है, स्पीड क्या होता है? वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड। तो ए की वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड कितना है? V। B की वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड भी कितना है? V। Speed मतलब वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड, तो ये लेंथ भी क्या होगी? V। ये लेंथ भी क्या होगी? V। तो पाइथागोरस थ्योरम से V और V, तो क्या इसकी लेंथ निकल जाएगी? कितनी, क्या हो जाएगी इसकी length? Root two V. Answer आ गया। तो चेंज इन वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड कितना आ गया? रूट टू we. वो डायरेक्शन दिख रहा है, ये रहा इसका डायरेक्शन। तो तुम्हें पूछा है कि ए से लेके बॉम्बे तक की change in velocity root two V, direction दिखा दोगे, ये होगा ए से लेकर बॉम्बे तक की चेंज इन वेलोसिटी का डायरेक्शन। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर आ गया। अब बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन की। सेकंड क्वेश्चन में V D minus V A, तो पहले मैं ड्रॉ करूंगा V D। V D किधर है? V D किधर है? नीचे। अरे देखो ना, V D किधर है? नीचे। तो ये देखो, ये मैंने ड्रॉ कर दिया V D, ये V D draw कर दिया, वेक्टर V D को मैंने ड्रॉ कर दिया। ठीक, अब मैं ड्रॉ करूंगा माइनस वी ए, तो वी ए किधर है? ऊपर। अरे वी ए किधर है? ऊपर। तो माइनस वी ए किधर होगा? नीचे। वी ए ऊपर है तो माइनस वी ए किधर होगा? नीचे। तो जहां फर्स्ट का हेड वहां सेकंड का टेल। अब ड्रॉ करूंगा रिजल्टेंट, फर्स्ट के टेल से लेकर सेकंड के हेड तक, ये रहा रिजल्टेंट। और तुमको पता है कि वीडी का मैग्नीट्यूड कितना है? वी, मतलब ये लेंथ कितनी है? वी। और वीए का मैग्नीट्यूड वी है, तो माइनस वीए का मैग्नीट्यूड भी कितना होगा? वी, मतलब ये लेंथ कितना होगा? वी। मैग्नीट्यूड का मतलब क्या होता है? लेंथ। जो मैग्नीट्यूड वीए का होगा वही किसका होगा? माइनस वीए का। तो ये लेंथ कितनी है? वी। ये लेंथ कितनी है? वी। तो ये पूरी लेंथ जो ग्रीन दिख रहा है आपको, ये लेंथ कितनी होगी? Two V.
और ये वेक्टर क्या कहलाएगा? चेंज इन वेलोसिटी क्यों चेंज इन वेलोसिटी? ये वेक्टर क्या है? रिजल्टेंट। किसका रिजल्टेंट? इन दोनों का। तो ये क्या होगा? Vector VD plus minus V A, और vector VD minus V vector V A क्या होगा? ये change in velocity VD minus V A, ये आ गया। ऑब्वियसली इन दोनों को ऐड करने से क्या आएगा? वीडी माइनस वी ए। तो चेंज इन वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड आया कितना? अरे लेंथ क्या होगा? मैग्नीट्यूड। तो चेंज इन वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड कितना आएगा? टू we, और डायरेक्शन क्या आ गया? डाउनवर्ड। तो ये पहले क्वेश्चन का आंसर आ गया, फर्स्ट, ये फर्स्ट का आंसर और ये सेकंड का आंसर तुम देख सकते हो। हटाओ इसको, एक मिनट रुक जाओ। हाँ, तो ये फर्स्ट का आंसर आ गया, change in velocity root two V. Second का answer change in velocity two V. तुम फर्स्ट में गलती नहीं करते, तुम फर्स्ट तुम कर लेते हो, लेकिन सेकंड में तुम गलती कर देते हो। सेकंड का आंसर पता नहीं कि तुम जीरो बोलते हो। अरे जब वेलोसिटी में चेंज हुआ है तो जीरो नहीं आएगा, इनफैक्ट अच्छा खासा आ रहा है, टू we आ रहा है, और डायरेक्शन किधर आ रहा है? नीचे। इसको दोनों को फिगर प्रॉपरली आप लोग अच्छे से ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है, जल्दी करना, इसको ड्रॉ कर लेना। मैं बढ़ता हूं नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन पे, आज की क्लास का last question, in fact vector subtraction का लास्ट क्वेश्चन, इस टॉप, इस वेक्टर सब्ट्रैक्शन का देखते हैं हम लोग। ये देखो ये क्वेश्चन, अगेन एक पार्टिकल सर्कुलर मोशन कर रहा, सर्कुलर मोशन कर रहा, वो ए से बॉम्बे तक गया। ये कौन है? पॉइंट ए, और ये कौन है? Point B. ए पर स्पीड कितनी है? वी, और बॉम्बे पर भी स्पीड कितनी है? We. Speed same है, स्पीड कांस्टेंट है, स्पीड कांस्टेंट है। ए से बॉम्बे गया सेम स्पीड से, लेकिन भले स्पीड सेम है, स्पीड मतलब वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड, भले स्पीड सेम है लेकिन डायरेक्शन बदल रहा, और डायरेक्शन बदल रहा तो वेलोसिटी बदल रही, क्योंकि वेलोसिटी वेक्टर है, ठीक है। तो पूछा है कि ए से लेकर बी तक की चेंज इन वेलोसिटी का सिर्फ मैग्नीट्यूड निकालना है हमें। ए से बी तक की change in velocity, change in velocity मतलब फाइनल माइनस इनिशियल, हमें इस चेंज इन वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड निकालना है। अगर इस लाइन और इस लाइन के बीच का एंगल थीटा है तो तुम चेक कर लेना, तुम पाओगे इस वेक्टर और इस वेक्टर के बीच का ये एंगल भी कितना आएगा, थीटा ही आएगा, थीटा। मतलब ए की वेलोसिटी और बी की वेलोसिटी वेक्टर, इसका मतलब यही हुआ ना कि vector V A, vector V A और वेक्टर वीबी के बीच का एंगल कितना होगा, थीटा। वेक्टर वी ए और वेक्टर बी के, बी के बीच का एंगल कितना होगा, थीटा। जल्दी से मैं आपको टाइम दे रहा हूं, जल्दी से निकालो, निकालो चेंज इन वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड।
चलो मैं करता हूं अभी। देखिए हम लोगों ने वेक्टर सब्ट्रैक्शन में क्या पढ़ा था, अगर वेक्टर ए और वेक्टर बी का मैग्नीट्यूड सेम हो, कितना ए, तो vector A minus vector B, अगर इनका मैग्नीट्यूड सेम हो तो vector A minus vector B का मैग्नीट्यूड क्या आया था, two A sine theta by two. देखा हमने जल्दी ही, ए माइनस बी का मैग्नीट्यूड क्या था, two A sine theta by two. जैसे यहाँ पे ए और बी है, वैसे यहाँ पे कौन है, वेक्टर वी बी और वेक्टर वी ए। तुम यहाँ देख लो, वेक्टर वी बी और वेक्टर वी ए का मैग्नीट्यूड सेम है और कितना है we, vector V A और वेक्टर वी बी का मैग्नीट्यूड सेम है, कितना we. Theta क्या था, ए और बी के बीच का एंगल, यहाँ वेक्टर वी ए और वेक्टर बी बी के बीच का एंगल कितना है, थीटा। तो यहाँ पे अगर vector A minus vector B का magnitude two A sine theta by two था, तो यहाँ भी vector V B, vector V B minus vector V A का मैग्नीट्यूड कितना होगा, टू ए। जैसे यहाँ पे ए है वैसे यहाँ पे कौन है, V sine theta by two. Theta क्या है, दोनों वेक्टर के बीच का एंगल। ये आ गया, आंसर आ गया, हाँ हाँ आंसर आ गया two V sine theta by two. Simple हो जाएगा two V sine theta by two. इस तरह से हमने V B minus V A का मैग्नीट्यूड निकाल लिया इस फॉर्मूले का यूज करते हुए। ठीक है, अगर तुमको आगे अगर ये फॉर्मूला नहीं याद है तो, तो नहीं याद है तो थोड़ा सा लंबा करना पड़ेगा, ये तो याद ही होगा आप लोग को। अगर ये नहीं याद है तो एक और फॉर्मूला जो मेन फॉर्मूला है, ए माइनस बी का मैग्नीट्यूड क्या होता है, under root A square plus B square minus two A B cos theta. उस फॉर्मूले का यूज करोगे। अगर ये नहीं याद आ रहा तो A square plus B square minus two A B cos theta का फॉर्मूला यूज करके फाइनली यहीं पर पहुंच जाओगे। तो इस तरह से हमने इस क्वेश्चन का ये आंसर निकाल लिया, two V sine theta by two. ठीक है, ठीक, तो वेक्टर सब्ट्रैक्शन हमारा कंप्लीट हुआ। वेक्टर सब्ट्रैक्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन है। आगे चल के एक टॉपिक पढ़ेंगे हम लोग, रिलेटिव मोशन। रिलेटिव मोशन, उस टॉपिक में वेक्टर सब्ट्रैक्शन का बहुत ज्यादा यूज होता है। तो वेक्टर सब्ट्रैक्शन को एक बार अच्छे से दिमाग में डाल लो आप लोग। और ये कोई नई चीज नहीं है, ये वेक्टर एडिशन ही समझ लो वेक्टर सब्ट्रैक्शन है। मैं फिर से वही बोलता हूं, वेक्टर ए और वेक्टर बी को सब्ट्रैक्ट करना मतलब वेक्टर ए और माइनस बी को ऐड करना, एडिशन ही तो है अल्टीमेटली।
ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्शन है वेक्टर सब्ट्रैक्शन, अच्छे से इसको समझेंगे, अच्छे से नोट्स बनाओ, क्वेश्चन सॉल्व करो। ठीक है, तो हम लोग खत्म करते हैं आज की क्लास। नेक्स्ट क्लास में हम लोग स्टार्ट करेंगे multiplication of vector. Addition of vector हमने पढ़ लिया, सब्ट्रैक्शन ऑफ वेक्टर हमने पढ़ लिया, नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे मल्टीप्लिकेशन ऑफ वेक्टर। ठीक है, बाय बाय, आज के लिए इतना ही।